परिचय आप अपने माता पिता के साथ एक डिपार्टमेंट स्टोर में हैं आपकी मा सामान लेना चाहती हैं आपके पिता कुछ पेंटिंग्स को देखना चाहते हैं और आप अपने लिए कुछ म्यूजिक डिवीडी लेना चाहते हैं आप तीनों डिपार्टमेंटल स्टोर में अलग-अलग दिशाओं में जाते हैं। क्यूं? क्यूंकि स्टोर में सभी चीजें अपने प्रकार के अनुसार अलग-अलग जगों पर रखी गई हैं। चीजों को इस तरह रखना सुविधा जनक है और इससे बेहतर प्रबंधन हो पाता है। इस पार्ट में हम चीजों के वर्की करण के आधार के बारे में विस्तार से जानेंगे। चीजों को बनाने में जो कच्चा माल इस्तिमाल किया जाता है उसके आधार पर छाटना। ये समझना कि चीजों को छाटना क्यूं जरूरी है। आप अलग-अलग शेत्रों के लोगों को देखिए। अलग-अलग भाशाएं बोलते हैं, अलग-अलग वैवसाय करते हैं, अलग-अलग तरह का खाना खाते हैं और अलग-अलग पसंद रखते हैं। लेकिन इतना ही नहीं, हम अपनी जिंदगी में जो भी चीजें इस्तिमाल करते हैं, उन सभी में विविदता होती है। हम जो कपड़े पहनते हैं, वो अलग-अलग रंगों के होते हैं, जैसे कि लाल, हरा, पीला, नीला, इत्यादी, जो पात्र हम समान रखने के लिए उप्योग करते हैं, उनके आकार में भी अंतर है। वे शंकू के आकार के, बेलनाकार और घन के आकार के होते हैं इत्यादी। हम जो सोफा और डैनिंग टेबल अपने घर में इस्तिमाल करते हैं, वो लकड़ी या प्लास्टिक के बने होते हैं। कहने का मतलब ये है, कि सभी चीजों के आकार, रंग और गुन अलग-अलग हो होते हैं। बेक, जूते और जैकेट बनाने में चमड़ा, प्लास्टिक, रेक्सीन या जूट का इस्तिमाल होता है। स्कूटर, कार और बस जैसे वाहन स्टील से बने होते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि हमारे आसपास की वस्तुएं बहुत सी अलग-अलग तरह की चीजों से बनती है आकार के अनुसार वस्तुएं को छाटना। एक बॉक्स घन या घनाब होता है, जबकि एक गेंद गोल होती है। एक लॉंट्री बैग बेलनाकार होता है। जबकि कोई वाशिंग मशीन, क्यूबॉइडल यानी घनाब होती है, तो हम कह सकते हैं कि हम वस्तुएं को उनके आ आकार के आधार पर वर्गी कृत कर सकते हैं, एक समुह में व्रताकार या गोलाकार वस्तुए होती हैं, जबकि दूसरे समुह में घन, घनाब, वर्गाकार और आयताकार वस्तुए होती हैं, इस तरह का वर्गी करण हमें अलग-अलग प्रकार के आकारों के गुणों के चीजों को उन में इस्तिमाल हुए कच्चे माल के अनुसार छाटें। चीजों को उन में इस्तिमाल करते हैं। चीजों को पानी आप अपनी प्यास बुझानी के लिए पीते हैं, वो तरल है। जबकि आप जो खाना खाते हैं, वो ठोस है। गर्मियों में आप जो ठंडा जूस पीते हैं, वो तरल है। जबकि जिस गिलास से आप जूस पीते हैं, वो ठोस होता है। सर्दियों में आप जिस गर्म दूद का आनंद लेते हैं, वो तरल है। जबकि जो भाब दूद से निकलती है, वो गैस है। तो ये सपश्ट है कि जो वस्तुएं हम अपने आसपास देखते हैं, या रोज मर्रा की जिन्दगी में उप्योग करते हैं, उनको तीन श्रेणियों में वर्गी करित किया जा सकता है। ठोस, तरल और गैस। चीजों को चाटने की जरूरत। हम चीजों यानी समगरियों को वर्गी करित करने के लिए अलग-अलग आधारों की मदद लेते रहे हैं। क्या आपने कभी सोचा की ऐसा वर्गी करन महतुपूण क्यूं होता है? हमारी रोज मर्दा की जिन्दगी में हमारा सामना बहुत सी चीजों से होता है। चीजों को समुहों में चाटना हमारे दैनिक जीवन में बेहत महतुपूण है क्यूंकि मिलती जुलती चीजों को एक साथ रखने से उन्हें ढूनना आसान हो जाता है चीजों को समुहों में चाटने से उनके गुण धर्मों का अध्ययन भी आसान हो जाता है और हम उनके वहवार में विन्यासों को भी देख सकते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं हमारे आजबास मौजूद चीजें अलग-अलग आकारों, रंगों और स्थितियों में होती हैं चीजें अलग-अलग सामक्रियों से बनी होती हैं चीजों को उनके आकार और रंग के आधार पर वर्गी क्रित किया जा सकता है उन्हें वस्तु की स्थिति के आधार पर वर्गी क्रित किया जा सकता है इसके अत्रिक्त चीजों को बनाने में जिस कच्चे माल का इस्तिमाल होता है उसके आधार पर भी उनका वर्गी करण किया जा सकता है चीजों को चाटने से हम उनको आसानी से ढूंड सकते हैं चीजों को चाटने से हम उनके गुण धर्मों का भी अध्ययन कर सकते हैं